बाबा साहब डॉक्टर अम्बेटकर अपनी इस किताब में लिखते हैं कि भारत का इतिहास क्रान्ती और प्रतिक्रान्तियों का ही इतिहास है यहां निरंतर ब्राम्मणवाद दलित पहुजन परंपरा के बीच संगश चलता रहा है समराट अशोक के काल में बुद्ध दम फलता फुलता रहा 84,000 चैत विहार स्टूब बनवाए गए लेकिन इसी बीच उसके विपरीत विचारधारा भी मौरे सामराज में घुसपैट कर चुके थी मौरे सामराज के अंतिम राजा व्रहत्दत ने एक चूक कर दी सेनापती के पद पर एक ब्राम्हन को नियुक कर दिया बात का इतिहास तो आप जानते ही है धोखे से राजा को मरवा कर सेनापती पुष्यमित्र सुंग खुद राजा बनता है और शुंग वन्ष की शाशन के साथ शुरू होता है बॉध विजारधारा के तमाम गेंद्रों, प्रतीकों और भिक्षों को समाप्त करने का सिल्जिला लेकिन एक विक्सित संस्कृति के ब्रहत प्रामाणिकरान्तिक इतिहास को मिटाना इतना आसान भी नहीं था लिहाजा प्रतिक्रांतिकारी उस इतिहास का रूप बदलने लगे बुद्ध कहीं पर धेलिया तो कहीं तेलिया बाबा और गौरईया बाबा बना दिये गए धातु से बनी आखे चिपका कर कहीं देवी तो कहीं देवता बना दिये गए बौद गुफाएं अब पांडो गुफाएं बन गई स्तूप स्तंभ भी लिंग बना कर पूज़ जाने लगे विहार मंदिर बने और चैत मिट्टी में दबा दिये गए मुर्तियों को कपलो और लेपन से ढख दिया गया चीनी यात्रियों की खोज और बिटिश इंजिनियर अलेकजेंडर कनिंगम की खुदाई अगर ना होई होती तो शायद ये वास्तवी की ध्यास सामने आ ही ना पाता भारतिय पुरातत्त विभाग के ब्राम्भन अधिकारियों ने इन अवशेशों को विश्णू और लक्ष्मण के नाम कर ही दिया था बिखु महाकावे को अब महाकाल बना दिया गया पता ही नहीं चला कहीं स्तूप तोड़कर खेद बना दिये गये तो कहीं उसकी मिट्टी से कुमहार बरतन बनाने लगे इसे प्रशाशन की अंदेखी कहें या इतिहास मिटाने का क्रम जो भी हो ये भी एक तरह की प्रतिकरांती ही है जो आज भी जारी है आज भी देश भर में हर जगे खुदाई के दोरान बहुद आउशेश ही मिल रहे हैं जिने या तो नश्ट कर दिया जा रहा है या फिर उ बोध गया के महाबोधी महाविहार की आकरिती नजर आती है दरसल उजैनी के राजा चंड प्रद्योत के महामंत्री कात्यायन ने तथागत बुद्ध के पास जाकर विक्खु संग में शामिल होने की अनुमती मांगी थी तथागत बुद्ध ने कहा कि पहले आप अपने र समय विताया कुछ वर्षों बाद भंते महाकात्यान अन्न विक्खुओं के साथ धम्म यात्रा करते उज्जैनी लोटे भारत में विशालता वरिष्था और महानता दर्शाने के लिए नाम के साथ महाप्रत्य जोड़ा जाता रहा है जैसे विहार और महाविहार, स्तूप और महास्तूप, थेरो और महाथेरो, कात्यान विक्खु ही महाकात्यान बने कालंतर में जिनका नाम कहीं पर महाकाल हो गया तो कहीं पर काल भैरो चीनी यात्री हैनसांग ने यहां देखा कि यहां स्थूपों के छोटे-छोटे आकार बना कर पूजा करने की परमपरा रही है ब्रामनों ने धम्म इस्तलो पर गपचा किया और धम्म की हर चीज को नया नाम देकर मूल पहचान मिटा दी छोटे स्टूपों को शिवलिंग और स्टूप पुजा को लिंग पुजा के नाम से प्रचारित कर दिया और जहां नाम नव बदल सके उसको बदनाम कर दिया एक ऐसा ही नाम है वैश्या टेकडी वो जैन के नजदीक कई स्टूप हैं जो आज भी मिट्टी से ठके हैं और टीने या टेकडी नुमा नजर आते हैं सौ फीट उचे इस स्टूप का नाम वैश्या टेकडी पढ़ने का कोई ठोस प्रमान नहीं है पुरा तत्त विभाग जहां इसे वर्ण विवस्था के एक वर्ण वैश्य से सम्मंधित बताता है वहीं इस थानिये लोग इसकी एक अलग ही कहानी जानते हैं कि यह वैश्य टेकरी है बड़े बुजरूग केते हैं कि पहले यहां पर मतलब ऐसा कुछ होता था जैसे नित्यों वगरे होता था इसलिए इसका नाम वैश्य टेकरी रखा गया है समराड बनने से पहले अशोक वो जैनी के राज्यपाल बनाए गये थे विदीशा के स्रेष्ठी यानि की व्योसाई की पुत्री थी देवी जो की समराड अशोक की रानी बने उन्हें विदीशा या देवी नाम से जाना जाता था लिहाजा इस टेखडी के नाम से जुड़ी दूसरी की वजनती भी खारिश हो जाती है उज्जेन में तथागत बुद्ध के आसन के ऊपर एक सो खीट का उचा स्टूप बनाये था मारा जाशोक ने वो स्टूप आज भी पड़ा हुआ है उपेक्षित स्वरुप में तुटा पुटा हुआ है खराब है उस स्टूप के पास संगमित्रा और महेंद्र के स्टूप थे जो उसके अवशेश हम ने देखे हैं लगबग 15 साल पहले वो आभी वहां जमिन दोस्त हो चुके हैं किसानों ने खेती करने वाले लोगों ने वहां से उसको जमिन में समतल कर दिया है लेकिन जो आसंदी स्टूप है वो एक सो फिट उचा वो टीले के जैसे बहुत विशाल है उस स्टूप को लोग वेशा टेकड़ी करते हैं यहां तक के कुछ खराब मानसिक्ता के लोग उसको छिनाल टेकड़ी भी करते हैं तो यहां जो नाम गंदे संदे किये गए और सही तियास को छुपाया गया लोगों के मानसिक्ता बंदी गई यह एक बहुत अहीं बड़ा शडियत्र रहा है हो करके महा काल का मंदीर है वह महा काल होकर के महाकार्टैन का विहार है तो कुरांती को प्रतीकृंती में बदला गया उस संबंद में अभी खोज और रिसर्च जारी है यह प्रतीकृंती आज भी जारी है इस इस्तूप के आज पास मौजूद कुछ इस्तूपों को तोड़ कर लगबग समतल कर दिया गया है और उसको डिस्तूआ कर दिया गया है और बाकी कुछ इस्तूप यहां छोटे-छोटे और भी है आप देखेंगे यहां से नजर गुमा के तो इधर छोटे-छोटे इस्तूप आपको दिखाई देंगे जिनको यहां के लोगों ने डिस्तूआ कर दिया है 100 फीट उचे और लगबग 350 व्यास वाले इस्तूप के लगबग 1 किलोमेटर के दाइरे में एक और इस्तूप था जिसके मिट्टी से आसपास के कुमारों ने बरतन बना कर बेच दिये इस टीले नुमा इस्तूप को इस थानी लोग कुमार टेकरी कहने लगे जो विक्रम इनुट्शिटी में डाक्टर रामकुमार अहिवार जी ने अपनी पुस्तक में लिखा है कि हमारे सहर से लगी हुई के जगे पर आसपास के ग्रामिट शेत्रों में गोतम बुद्ध के कई इस्तालों के और उनकी अवसेसों को आप राप्त कर सकते हैं जान सकते हैं और खुदाई में मिलते भी हैं आप इस विसे में देखें तो हमारी जो इतिहास की पुस्तके हैं जो इतिहासकारों ने लिखी यहां पर प्राचीन जो अधिक्रत थे प्रोफेसर उनने अधिकतरों ने यह जो बहुत से संबंदित किताबें लिखी उसमें उजयन तराना रोड पर कानीपूरा में स्थित वैश टेकडी बौध महास्तूप का उत्खनन उननीस सो अटिस उन्तालिस में तातकालिन वालियर स्टेट के पुरतत विभाग अधिक्षक एमबी गर्दे ने शुरू करवाया था लेकिन किसी अंध्य विश्वास और डर के चलते इसे बीच में ही छोड़ दिया गया दरसल टीले की चोटी पर मिट्टी हटाते समय अचानक दो फीट व्यास का एक गढधा बन गया वहां से गर्म भाप निकलने लगी खुदाई करने वाला बेहोश हो गया दस-पंद्रा मिनट तक भाप निकलती रही उन्हें लगा जैसे अंदर कोई तहखाना होगा इससे पहले कुमार टेक्री से भारी संख्या में मानव कंकाल मिले थे ब्राह्मन अधिकारियों को ये डर भी सता रहा था कि कहीं बौद भिक्चूओं की हत्या किये जाने का वास्तविक इतिहास बाहर ना आ जाए सोलहवी सदाब्दी के तिबदी बौद इतिहास तारानात लिखते हैं कि पुष्यमित्र और उसके सहयोगियों ने बड़ी संख्या में बौद विक्ष्यों की हत्या की और मध्यपदेश जिसे मध्यमी कहा जाता था वहां से जालंदर तर मठों को नश्ट कर दिया इन गतिविद्यों ने पांच वर्षों के भीतर उत्तर से बौद सिध्धान्थ को मिटा दिया जानकारों का कहना है कि यह प्रतिक्रांति के दौर में जब भारत में पुष्यमित्र सुंग जो है उसने साकत नगरी पर कबजा किया साकत नगरी को अयोध्या बनाया और बहुत शासन जो था बहुत भीक्षों की कतल्याम की अहत्याइं की उसी दवरान उज्जेन में जो भी भीक्षू थे उनके मारकाट करने के बाद वहाँ दपना दिया गया जीसकारान खुदाय में धेर सारे कंकार एक जगह से निकले पचास के संख्या में पचास से अधिक तो यहाँ करांती प्रतिकरांती के दर्वियान जो कुछ घटनाए हुई उसका ब्याध्यान हो रहा है और हम मान सकते हैं कि जब प्रतिकरांती हुई जब ब्रामनी व्यवस्ता ने बादों का कतल्याम किया पुराने पुराने धेर सारे विहार जला दिये गए विक्षों को मार दिया गया तो उज्जेन जो शहर था वैभाव शाली नगर तो वहां पर भी बहुत कुछ हुआ माकात्यान विक्कु का जो विहार है उसे महाकाल कहा जाता है और यहां से आठ किलोमेटर जाओगे तो यहां पर उंडा सा करके गाव है वहां पर बहुत कालीन पूरी कलाकृति और बहुत सारे स्तूप अभी वहां पर और इवन डैट कि जब यहां से इसका उत्खलन किया गया तो कम से कम सो भीक्षों के अस्तिकलश यहां पर मिले जो भी अभी भी कलकता के म्यूजियम में है जो यहां बहुत दभीक्षों के जो हत्या हुई उसमें सो बहुत दभीक्षों के अस्तिकलश और समील उंडा सा गाव है वहां पर करिम यहां से साथ किलोमेटर दूर तो वह आज भी कलकता के म्यूजियम में मौजूद है और उसमें लिखा है कि उज्जन से शंग्रा अव जाकि यह उज्जन हो गया है और यह हमेशा ही बहुत धर्म का पूरा यह बहुत बड़ा केंद्रा और मैं आपको यह भी बताना चाहिए कि जब भगवान बुद्ध का महापरी निर्वान हुआ और चुकि उसमें कम्यूनिकेशन के साधन इतने नहीं थे तो उसके कारण क् लोगों को बहुत लेट मालूम पड़ा है ना तो यहां से भगवान बुद्ध को श्रद्धान जली देने के लिए पांसु विक्षों का जथा गया तब तक भगवान बुद्ध के जितने भी भौतिक आउश्य थे उन सब का बटवारा हो चुका था और इन लोगों को देन इसलिए फिर वहां के कमीटे ने निरने गया कि अब यह जो बचा यह भी हम वहां पर दिये फिर वहां लोग लेके चार-पाच महने में यहां पर आ गये और उस समय के जो ततकाल इन बहुत दशाशक थे उन्होंने यहां पर बहुत भवय स्थोपका निरमान किया लंबे सम समय बाद एक बार फिर वैश टेग्री तब प्रकाश में आई जब विक्रम विश्विद्याले उज्जैन में पुराता तुई भाग के प्रोफिसर डॉक्टर रामकुमार अहिरवार ने इस पर पुना काम शुरू किया इसके बारे में उन्हें बताया था कि यह बहुत बड़ा भारत का सबसे बड़ा बहुत उस्तुफ है इसके पहले यहां पर लोगों को पता नहीं था कि यह ताखत गुतम बुद्ध कर जो है उनके चीवर यहां पर स्तावित है स्वर्गी रामकुमार अहिरवार सर के ही माद्यम से इसकी खोज हुई और उज्जेन के निवास यूको उन्हीं के माद्यम से इस टेकरी के बारे में जो भी इसका इतियास है वह अभी तक उन्हीं के माद्यम से हमको मालूम पड़ा है और उन्होंने इसकी खोज करके पुर विश्यस्तोर पर सुनिल मोरी जी और नहरेश इंगले जी ये सबी लोगों से मैंने चर्चा की कि यार ऐसा ऐसा है और बहुत धर्मा का बहुत बड़ा केंद्र है और अपनों को पता भी नहीं है तो फिर हम लोगोंने एक फिर बैने में वाट्सप एक मेसेज चला है कि हमको चलना है उज्जन चले एक टाय अक्टॉमबर के हमने 25 तारिक डिसाइट कि हम आपना टीफिन लेकर सब उज्जन से उज्जन के प्रास्तान करेंगे तो उस समय करेंगे दो सो लोग हमारे साथ आए जब पहली बार हम यहां पर आये तो यहां पर बहुत ही दैनिस्ट्री आ पुछ हो मत और धीरे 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 जैसे हम लोग आने लग गए तो बहुता क्या है कि जब आत्में जाता तो आट्मेटिक सफाई होना चालू हो जाती अब आज ही है कि जब कि हम खड़े नहीं रह सकते ते और आज पोजिशन है कि हम कमफरड़ेबल है फिर धीरे बहुत द सबसे पहले बहुत बड़ा भवी प्रोग्राम रखा गया बहुत महास्तुप के नाम से एक संगठन निर्मित किया उसके बाद हमने यहां कारिकरम की करना चालू किये और उसको नेशनली इंटरनेशनली लेवल पर हम लेकर आए हैं फिर उसी समय फिर मैंने डिसाइड किया है कि हम यहां पर हर साल कारेकरम करेंगे और हमारे अक्टमबर नॉम्बर और डिसमबर तो अपने पास ए तीन मेने हैं इन तीन मेने में पर भववे कारेकरम करेंगे तो फिर सन्द चार जनवरी 2015 को प्रथम हमने हैं पर कारेक्रम किया और उसमें इतना परतिसाद मिला के लगबग भारत के सभी कोन से करीब पचास हजार लोग यहां पर उपस्तित हुए जिसमें जो है स्री लंका के भंते वेनेगलाजी को बुलाया गया जिसमें पूरे देश और विदेश स संख्यां में उपस्तित हुए हैं और जिस दिन कारेक्रम था उसके एक दिन पहले हमने तिंचा डंपर रेती के बालूरेत के बॉल्डर के वगरे के हमने यह बना मंगा है हम पाच्छे बजे साम यहां काम करें तो उत्ते में वह खेत वाले तिंचा लोगा और खुब हम लो लोग करीब आदा किलोमेटर जाके गाड़ियों में हमने उनको बता कि हम लोग आप घर जा रहे हैं उदर जाके हमने गाड़ी खड़ी कर दी गाड़ी के लाइट वोगरे बुश्या दिया ताकि अंध्यरे उनको दीखे निए फिर वो लोग आदा एक तो जैसे वह लोग यह जो दिख रहा है यह साइट का यह पूरा पानी बरावा रहता था यह पूरी जगह में यह बड़े-बड़े जाड़ थे हम लोग ने दिन रात मेनत करके इंदोर चाहा रहे कि उसको पूरा लेवल करके फिर कारेकरम बनाते थे पानी में पेर दस्ते थे वहापे उसमें नीचे पहले कारेकर में तो बहुत सारी कठीना आगी कि यह पूरा जाड यह पानी यह लोग फिर पानी छोड़ देती यह जूद सामने दिख रहा यह पानी वहां जाता था सामने फिर वहां पर हमने बड़ा जैसी पी लगा के कुछ यह मट्रिल डालके मुरूम और वो डालक करके फिर शाम को अमारा प्रोग्राम हो इस्थानी कारेकरताओं ने बताया कि इस इस्तूप को खोज कर जब यहां सफाई करना चाहते थे तब उन्हें काफी विरोध का सामना करना पड़ा क्याता है कि कुई भी काम आसान नहीं होता है हर अच्छे काम में कटना यह बहुत समय कठी नहीं का सामना करना पड़ा और यह नेशनल है कि उन लोगों को थोड़ा सा अलग लगा कि यह लोग हमारा हक मारना चाहते है हमारे जमीन पर उन लोगों को ऐसी भावना थी फिर हम लोग दूसरे प्रोग्राम में उनके घर गए पर्टुकलर जो जमीन वाला है उन करना ही पड़ेगे एक्चल में जब प्रफेसर राम कुमार अहिरवार साब ने काफी संखर्स किया फाइल वाईल और नागे बढ़ाई और काफी संखर्स के दोरान जब इसकी रासी उन्होंने आर्कुलिज डिपार्टमेंट को भी बताया और जब इसकी रासी संथिंग 14 क प्रोड ना की गई थी तो सरकार से उन्होंने अपील भी किया है निवेदन भी किया कि रासी जो है फॉर्मर को दिया जाए और फॉर्मर को देने के बाद यह जमीन छोड़ दिया ताकि आर्केलोजिक डिपार्टमेंट इसका विकास कर सके क्या हुआ कि जब हम लोग यहां पोड़ के अभागा दिये फिर उन से हमने याचना की कि हमको छोटी सी जगा दो हमें यह काम करना चाते है फिर हमको उनको लालज दिया कि देखो यह बहुत बड़ा स्थूफ है अगर कल सी यह बन जाता है तो आप लोगों को जमीन के काफी अच्छे भाव मिलेंगे आप क इसका विकास करें यहां से बात करें कि इसका विकास हो सके और जो 14 कोड़ की रासी है वो मिल सके लेकिन आज देखा जाए तो वह 2014 से अभी तक काफी समय हो गया इस पर जमीन की रेड भी ज्यादा हो गया जो 14 करोड़ की रासी वह बढ़कर बहुत ज्यादा संख्या में हो गई है फिर हमारे एक मोमेंट के बाद ही फिर पूरा तत्वा विभा को नीन खुली फिर उन्हों नहीं आप अधिरवार ने कुछ किताबे भी लिखी ताकि इन पुरावशेशों की ओर भारतिय पुरातत्व विभाग का ध्यान जाए यह जो स्तूप है जो यह पहले से अस्तित्व में है और इतियास में दर्ज भी है अगर 1956 का जो पुरातत्व विभाग का अगर आप हवाला निकाल तो उसमें यह वैश्य टेकडी के नाम से इसका आपको वंडर मिलता है और इसको राश्टिय धरवर के रूप में घोशित किया गया है पर इस तूप को जितना महत्व मिलना चाहिए यह राश्टिय लेवल पर यह राश्टिय पटल पर इसको आना चाहिए ता वह हो नहीं जबकि यह बहुत ही पवित्र स्थल है और चुकि यह उज्जन बहुत बड़ा इतियास में बहुत धर्मा का केंद्र बिंदु रहा है यहां पर भिक्षों को उपसंपता दी जाती थी श्रामनेर यहां से बन जाते थे इसके अलावा भंते भिक्षू इवन तक थेरवार औ काम बेटकर बहुत अन्वियाईयों की सहता से एक शेत्र में बहुत विराशत को बचाने की हर संभव कोशिश कर रहे थे इसी दवरान कोरोना काल में उनका ध्यान थो गया महास्तूप के समवर्धन का काम फिर रुप गया और केंद्र सरकार से भी इसकी सेंशन हो चुका है केवल राज्यसतर पर ही इसका काम आगे प्रोसेस में अटका पड़ावा है और यह उनका एक लक्ष था सपना था कि भारत में ये भी उज्जेन में भी ये जैसे महाकाल कोरीड़ और महाकाल एश्वर बना है ऐसा ही ये ब करें हम उनके बहुत है कि उन्होंने ये स्टूप की खोच की इतना होने के बावजुद भी यहां का प्रशासन जो है वह इस पर ध्यान नहीं देता है वह नहीं चाहता है कि इसका मतलब कुछ हो इसमें इसका डॉलप में हो यहां पर क्योंकि यह हमारी देखा जाए तो हमा लोग चाहते हैं कि प्रशासन इस पर अधिक सदिक ध्यान दे ताकि जैसा महकाल लोग बना है उसी तरह हमारा भी यह क्याबलती की एक दर्शन वाला चीज हो जाता है जैसे सब्सक्राइब करने के लिए हमारा कार्य कर रहे हैं सब्सक्राइब करने के लिए उनके ही मारगे दर्शन में हम चाहते हैं कि इसको विश्वमी वद्दस्थूप के नाम से उज्जेन को भी जाना जाए हम से अपील करते हैं कि हमारे इस धरव और ध्यान दे और इसका उद्धार करें हम बहुत समय से परेशान हो रहे हैं हम करवाने की कोशिश करी लेकिन बहुत दुखा थे कि वह हमारे बीच नहीं है सर क्या और उनकी बहुत सारी अच्छाईया है जो हम नहीं भूला पाते हैं तमाम प्रयासों, प्रतिक्रान्तियों, तमाम विरोधों और पुराता की उपेक्षा के बीच ये माहस्तूप आज भी समवर्धन की बाट जो रहा है वहीं दूसरी और प्रतिक्रान्ति वादी भी इसके रास्ते में लगे बोर्ट को ठक देते हैं फिर भी यहां के आमवेटकरी बहुत कारेकरता इन बाधाओं को हटाने का पूरा प्रयास करने हैं उच्चैन रेलबे स्टेशन पर उतर कर जब हमने एक रिक्षा चालक से पूछा तो उन्हें भी इसका पता नहीं पता था बहरान हम आपको बता दें कि रेलबे स्टेशन या बस स्टेंड से बाहर निकलते ही दाहिनी और तराना रोड से चले सिर्फ पाँच किलोमेटर की दूरी पर कानी पूरा में दाहिनी और आपको यह इस्थान नजर आ जाएगा दर्शुको आप जब भी आमबेट का जन्रुमी महू या इंदोर आएं तो इंदोर से सिर्फ 64 किलोमेटर दूर इस्थित इस महाश्पूर को देखने जरूर जाए किलोमे का जन्रुमी पर का जन्रुमी को जब भी आपको एंदोर आपको आपको नजर आपको चाहिन्या के ज़रा में ऑने।